हेलो दोस्तों, तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Bsc3rd year से रिलेटेड कुछ बहुत इंपॉर्टेंट mcqs। पिछली वीडियो में हमने 25 mcqs पढ़े थे जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो 25 इस वीडियो में पढ़ेंगे, तो बिना देरी के आइए शुरू करते हैं। तो 26वां क्वेश्चन है, एलिफेंटियासिस रोग का वाहक कौन सा प्राणी है? संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर, नर मच्छर, मादा मच्छर, मादा क्यूलेक्स मच्छर। तो एलिफेंटियासिस का रोग का वाहक यानी वेक्टर जो है वो संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर होता है। क्वेश्चन नंबर 27 है, लेप्टोमोनाड अवस्था कौन से जीव में पाई जाती है? तो लेप्टोमोनाड अवस्था ट्रिपनोसोमा जीव में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 28, ट्रिपनोसोमा होता है one genetic, three genetic, digenetic, four genetic. तो इसका सही आंसर है डाइजेनेटिक। क्वेश्चन नंबर 29, ग्लोसिना पैम्पलिस है मधुमक्खी, सीसी मक्खी, दीमक, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सीसी मक्खी। क्वेश्चन नंबर 30, वोलोगो अट्टू है एक झींगा मछली, प्रॉन, कुत्ता मछली, कैटफिश, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सी कैटफिश। क्वेश्चन नंबर 31, कलारियस बैट रेकस का कॉमन नाम क्या है? तो कलारियस बैट रेकस मांगुर को कहते हैं। स्कोलियोडोन एक प्रकार की है, स्कोलियोडोन एक शार्क है। टाइगर मछली का वैज्ञानिक नाम क्या है? टाइगर मछली का वैज्ञानिक नाम मिस्टर सिंघाला है, मिस्टर सिंघाला है। क्वेश्चन नंबर 34, मछलियों में डर्मेटोमाइकोसिस बीमारी किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो मछलियों में, मछलियों में, अ, डर्मेटोमाइकोसिस बीमारी स्पेरोलिगिनस के द्वारा उत्पन्न होती है। क्वेश्चन नंबर 35, फ्लेक्सी बैक्टीरिया द्वारा कौन सी बीमारी होती है? फ्लेक्सी बैक्टीरिया द्वारा कॉटन माउथ बीमारी होती है। M A B man and biosphere programme किसके द्वारा किया गया, दिया गया है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा U N E S O, UNESCO. आगे देखते हैं गाइस, इस वीडियो में हम 25 क्वेश्चन रीड करेंगे और इससे, इससे अगली वाली वीडियो में 25 क्वेश्चन करेंगे। इस तरीके से 4 वीडियो में हम 2018 के 100 क्वेश्चनों को रीड करेंगे।
क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत का प्रथम नेशनल पार्क कौन सा है? तो भारत का प्रथम national park Corbett national park है। क्या है? कॉर्बेट नेशनल पार्क है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ एन पर कौन से जंतु का संरक्षण का लोगो है? तो इसमें आता है question number, answer number D, red panda. Question number उनतीस, विलुप्त, विलुप्त की ओर जाने वाली जातियों का वर्णन कौन सी किताब में है? तो सभी को पता है रेड डाटा बुक, जो एक्सटिंक्ट हो रही हैं जातीय, उनको, उनका जो है डाटा रेड डाटा बुक में रखा गया है। भारत में बायोस्फीयर रिजर्व प्रोजेक्ट कौन से वर्ष में शुरू हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, इसका आंसर है ए, उन्नीस सौ छियासी में। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, गिर वन कहाँ पर स्थित है? तो गिर वन गैस याद रखना गुजरात में। तो गिर वन कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। असम में राइनोज का कंजर्वेशन स्कीम कौन से वर्ष में आई? तो असम में राइनोज कंजर्वेशन उन्नीस सौ सैंतालीस में आई थी। मेटासाइक्लिक अवस्था से सिलेंडर अवस्था में परिवर्तन होता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मनुष्य, तो इसका आंसर आ जाएगा सी, मनुष्य के रक्त में, human, human blood. Question number चौवालीस, रानीपुर वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी किस शहर के निकट है? तो यह है इलाहाबाद के। Question answer number C, Allahabad. Dudhwa national park कौन से राज्य में स्थित है? तो यह है उत्तर प्रदेश में। आंसर नंबर ए सही है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। व्हाइट टाइगर है एक एंडेंजर्ड जाति। कॉर्बेट नेशनल पार्क का पुराना नाम क्या है? कॉर्बेट नेशनल पार्क का पुराना नाम answer number D, Hailey national park है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस का गण कौन सा है? तो ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस का गण मैस्टिगोफोरा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर उनचास, ट्रिप्नोसोमा के फ्लैजिलेट्स मनुष्य मानव के भीतर रक्त में किस विधि द्वारा संख्या बढ़ाते हैं? तो उनचास का आ जाएगा ए लैंगिक जनक से, बी बाइनरी फिशन से, सी बॉन्ड बडिंग से, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी बाइनरी फिशन से। पचासवां क्वेश्चन देखते हैं गाइस, जियार्डिया का इन्फेक्शन कहाँ होता है? पैर में, हाथ में, आंतों में, बालों में। तो जियार्डिया का जो इन्फेक्शन होता है इंटेस्टाइन यानी कि आंतों में होता है। आंसर नंबर सी है। तो गाइज पच्चीस क्वेश्चन अग इससे आने वाली वीडियो में पढ़ेंगे। यहाँ तक के लिए thank you.